जैहिंद, नमस्कार मद्धे परदेश के ग्वालियर, सहित और भी देशबर के कैई सानावर्ति कारियालों के लिए आज से ओनलाइन आवेदन शुरू हो रहे हैं एमदाबाद सानावर्ति के नोटिफिकेशन जारी नहीं होने को लेकर अब से पहले युवाओं के लगातार मैसेज आ रहे थे वो पूछ रहे थे सर कब से फार्म शुरू होंगे तो उन युवाओं का नोटिफिकेशन भी कल जारी हो गया है और उनके आज से ओनलाइन आवेदन शुरू हो गया है वहीं दूसरी और अलवर्ट से ना भरति को लेकर भी तयारियोंने अब तेजी पकड़ ली है इसको लेकर जिला कर्रक्र जीतंदर सौनी वे से ना के अधिकारियों के बीच एक बैठक कोई है जिसमें सैना भरती के तैयारियों पर भरती के दोरान जो ववस्ता की जानी है उनको लेकर भी एक रूप रेखा तैयार की गई है वहीं इस बार ने लिया गया है कि इस बार यह है भरती इंदरा गांदी स्टेडियम में ने होकर मीनापुरा आरेसी ग्राउन में होगी सैना भरती अधिकारी करणल एनपी सिंग ने बताया कि भरती में सामिल होने के लिए अलबर से 34310, भरतपुर से 26645, 24645 और दोहलपुर से 8704 जवाओं ने भरती में सामिल होने के लिए ओनलाइन आविदन किया है वही जानकारी ये भी है कि एक दो दिन में या फिर नेक्स्ट वीक में कैई और सैना भरतियों के एडमिट कार्ड भी जारी हो सकते हैं जिसमें बरेली, कोड़वार, लोधिहाना, हिसार, सहीत, कैई और सैना भरती रेली सामिल है इसलिए अब आप सभी युवा जो अगनीवीर बनने के लिए मैदान में हैं वो अब अपनी अपनी त्यारियों को और तेज कर दो अपने अपने दस्ताबेश त्यार करने भी सुरू कर दो और जिन जुवाओं ने अभी तक भी COVID की वैक्सिन नहीं लगवाई है वो सभी युवा COVID की वैक्सिन जरूर लगवाल है जिन जुवाओं ने एक ही डोज लगवाई है वो युवा अपनी दूसरी डोज लगवाल है और जिन युवावने दोनों डोज लगवाली हैं तो वो युवा COVID की बूस्टर डोज भी लगवाल है इसके लिए आप सभी अपने अपने नजदे की सरकारी अस्पताल जाकर इस वारे में और अधिक जानकारी ले सकते हैं तो सातियों अब आपके पास तयारियों के लिए जादा समय नहीं बचा है आप अपने तयारियों में जुट जाएं लेकिन इस बात का बेहत ध्यान रखें कि तयारियों में जोस के साथ होस्मरेकर ही तयारी करें एक साथ आप अपने सरी की छमता से अधिक जादा जोर बिलकुल भी ने लगाएं ताकि आपको किसी तरह की कोई परेशानी ने हो और दोड़ते समय इस बात का बेहत ख्याल रखें कि अगर आप सड़क पर दोड़ते हैं तो सड़क पर अंधेरे में किसी गड़े में आपका पैरने पड़ जाए कोई मोच या कोई फ्रेक्शर ने हो जाए और अगर बारिस के चलते मैदान में फिसलन हो रखी है तो भी दोड़ते समय साबधानी बरते हैं कहीं आपके साथ कोई दिक्कत ने हो जाए दूसरी और वो युवा जिनका आर्मी का एक्जाम पेंडिंग है युवा अपने हग के लिए 10 अगस्त से जैपुर से दिल्ली के लिए पैदल कुछ करने वाले हैं इस आंदोलन में देश भर के युवा सामे हो रहे हैं क्योंकि सरकार ने उन युवाओं के साथ गलत किया है उनसे उनका हक्षी ना है और उनका जो भरती है पुराना उसको रद कर दिया है इसलिए हम आप सभी युवाओं से कहना चाहेंगे कि आप जिस भी तरह इन युवाओं को सपोर्ट कर सकते हैं उनका साथ इस बुरे दोर में जरूर दे हैं देखिए हमें ये भी पता है कि जिन युवाओं ने ऑनलाइन आबिदन किये होए हैं वो युवा आप उनकी किसी भी तरह कोई मदद कर सकते हैं तो उसमें भी आप उनका सभ जरूर करें क्योंकि जो खुशी आज उन युवाओं को हैं जो अभी इस भरती में सामिल होने वाले हैं कभी वही खुशी उन युवाओं ने भी देखी थी कड़ी मेहनत करके वो यहां तक पहुँचे थे लेकिन सरकार ने उनके साथ धोका किया और उनके सारी मेहनत पर पानी फिर दिया इसलिए आप सभी युवा इन युवाओं का जैसे भी सयोग कर सकते हैं उनका सयोग जरूर करें और आखिर में आप सभी युवाओं से भी हम अपील करेंगे जो इस सत्या ग्रह में सामिल होने के लिए जयापुर पहुँच रहे हैं कि देखिए आपकी एक गलती से ये आखिरी मौका भी आपके हाथ से निकल सकता है इसलिए कोई भी युवाओं सत्या ग्रह में कोई हुर्दंग बाजी या किसी भी तरह कोई भी ऐसा कारिया ना करें जिससे की कानून का उलंगन होता हो या आम जन को कोई परेशानी होती हो आप सभी सांती पूर्वक तरीके से अपना पैदल मार्च करें क्योंकि 25 अगर्ष्ट को आपके हक की इस लड़ाई को लेकर दिल्ली हाई कोट में सुनवाई होनी है और जहां तक इस मामले को लेकर वकीलों का कहना है उनका यही कहना है कि युवाओं को कोट से निया जरू मिलेगा देखे साथियो इस सत्याग्रह को लेकर रबिंदर भाई फौजी ने एलान कर दिया है उन्होंने इसकी पूरी रूप रेखा त्यार कर लिया है और उन्होंने युवाओं को भी यह मैसिज दे दिया है कि वो 10 तारिक को सभी जुवाद जयापूर पहुंचे और 10 तारिक को पहले एक बार जयापूर कलेक्टरेट पर वहाँ पर सत्याग्रह करके वहाँ पर कुछ इवेंट करने के बाद में वहाँ पर कलेक्टर साहब को एक ग्यापन दिया जाएगा और उसके बाद वहाँ से वो रवानगी करेंगे इसके आगे की जो भी रूप रेका है वो रबिंदर भाई फौजी आपको जानकारी दे रहे हैं और जैसे ही हमें भी इसके बारे में जानकारी मिलेगी तो हम भी आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे तो चलिए साथ उपर मिलते हैं सैना मर्ति से जुड़ी किसी नई अप्रेट के साथ तब तक साब्धान रहें दलालों से दूर रहें अपना और अपनों का ख्याल रिखेगा जैहिन जै भारत वंदे मात्रों